जलवायू परिवर्तन का असर अब दिखाई देने लगा है निरंतर बोड़ते तापमान और बारिश के प्रारूप में बदलाव इसके उदाहरण है जिसके कारण जल संसाधन, खेती, बागबानी, मचली पारन, आजीव का, स्वास्तु द्योग और समाजिक और आर्ति गतिविदियों पर विप्रीत असर पढ़ने के संकेत दिखाई दे रहे हैं प्रदूशन से बड़ते पर्यावरण के खत्रे की चिंताओं के मद्धनहजर, राज़ानी दिल्ली में इंडिया आई इंटरनेशनल हुमेन राइट अप्जरवर द्वारा एक संब्लियन कायोजन किया गया संब्लियन में मौझूद पर्यावरण विशर शग्यों ने प्रदूशन से प्रकृती के बिवरते संतुरन पर चिंता जाहर करते हुए धरती मा को ग्रीन और क्लीन बनाने पर जोर दिया पेशर हमारे संबादाता उपई आदब की ये खास रिपोर्ट ये नजारा है वैशुक जलवाईू परिवरतन की चुनौतियों के प्रधी देश और दुनिया में जागरुपता फैलाने के लिए राजधानी दिल्ली में आयोजित प्रतिवी के जलाभिशेक समागन्त का अज हम सब लोग प्रकर्ति और प्र्यावरन की रक्षा का संकल्प लें प्रकर्ति प्रधत जो चीजें हैं 25 तत्तो से निर्मित यहाँ पूरा सरीर है हाल में ही विश्वबैंक द्वारा कराए गई एक महत्पूर्ण अध्यन के अनुसार जलवायू परिवर्तन के गंभीर खत्रों से भारत भी अचूता नहीं रहेगा इस चिंता को जताते हुए अंतराष्टिय परियावराण विशिशग साध्वी भागवती सरस्वती ने परियावराण प्रदूशन को रोकने के लिए अंतराष्टिय इस्तर पर जागरुक्ता पर भल दिया देखे, climate change जो है, वो कोई outer space की meteor या asteroid से नहीं हो रहा है हम बात करते है, water shortage, planetary water shortage, बात करते है, planetary food shortage, बात करते है, planetary land shortage लेकिन मैं आपको ये बताना चाहती हूं, ना हमारे कोई land shortage, ना water shortage, ना food shortage इस अवसर पर मीडिया से बात करते हुए, जाने मने, परियावरण विद, राकेश शर्मा ने कहा कि बहुतिकवाद की आंधी के दौड ने परियावरण को प्रदूश्चित किया है, जो भविश के संकट का आखाज है परियावरण प्रदूश्चित की समस्या से कई धर्म गुरू भी चिंती थे, और अपने सर पर रुद्राक्ष के लाखो पेड़ लगा कर धर्ती को हराभारा करने का काम भी कर रहे हैं 2004 से मैं पूरे भारत में रुद्राक्ष के पौधे के रोपन का कार्य तरभू करा रहा है 20-22 लाख पौधे लग चुके और सबसे बड़ा भ्रमिया दूर हुआ कि रुद्राक्ष पहाड के अलावा कहीं होई नहीं सकता जैसल मेर जैसी जगे बाकी जगे हो रहा है यह शिवटी गृपा है क्योंकि मैं शोवित अनश्री में प्रोफेसर भी हूँ तो रुद्राक्ष पर 20 से अधिक रिसर्च हुई है रुद्राक्ष के ब्रिक्ष पर कि ऑक्सीजन सबसे आया देता है औसद ही गुण इसमें बहुत है परियावरान के लिए सबसे लावपरद है बिगड़ते परियावरान का सबसे बड़ा कारण उद्योगों का अंधानू करण है जिसके कारण आज ना केवल धर्ती प्रदुशित हो रहे है बलकि स्वयम इंसान का भी जीवन संकट में पड़ रहा है आई थिंग यह बहुत एस्सेंशियल और बहुत क्रूशियल स्टेज है जो हमारे देश पे अभी चल रहा है ऐसे आप देखें कि बहुत सारे इंडेस्ट्रियलाइजेशन, बहुत सारे न्यू इंडेस्ट्रीज आ रहे तो ये इंवाइरूमेंट पे बहुत बुरी तरह असर कर रहे आप देखें इतने सारे ट्रीज, we are causing so much of deforestation deforestation जितना हो रहे, उतना plantation भी नहीं हो रहे इतने जगा पे droughts हो रहे, इतने जगा पे heavy rainfall हो रहे और कही कही जगा पे rainfall भी नहीं हो रहे, हमारे farmers को भी आजकल इतने दिक्कत हो रहे, तो ये सब क्लाइमेट चेंज के कारणी हो रहे परयावरण को सहिजने के जिम्मदारे सिर्फ सरकार की ही नहीं बलकि हम सब आपकी है, और इसके समधान के लिए समाज को भी आगे आना चाहिए अगर आज हम जागेंगे तो कल को बेहतर कर पाएंगे और आने वाली पीडियों को स्वस्त और सिहतमन्द वातावरण दे पाएंगे वहस्विक जलवाई परिवर्तन समस्तरष्टी के लिए चिंता का विशे बना हुआ है इस समस्ता से निजात के लिए जरूरी है कि सरकार और संक्टोने के साथ साथ समाज भी आ गया है झाली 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 पाली झाली जलवाई परिवर्तन समस्तरष्टी के लिए जरूरी है